रेडियो मिर्ची प्रिसेंट्स एक पुरानी कहानी अब सुनिए सादत हसन मंटो का अफसाना सरकंडों के पीछे प्रोड्यूस्ट बाइ अंकित शर्मा आवाज है आरजे साइमा की कौन सा शहर था इसके बारे में जहां तक मैं समझता हूँ आपको मालूम करने और मुझे बताने की कोई जरूरत नहीं बस इतना कह देना ही काफी है कि वो जगा जो इस कहानी से मुतालिक है सरहत के आसपास में थी बॉर्डर के करीब और जहां वो औरत रहती थी वो घर जोपड़ा नुमा था सरकंडों के पीछे घनी बाड़ सी थी जिसकी पीछे उस औरत का मकान था कच्ची मिट्टी का बना हुआ ये बाड़ से कुछ फासले पड़ था इसलिए सरकंडों के पीछे छुपसा गया था कि बाहर कच्छी सड़क पर से गुजरने वाला कोई भी से देख नहीं सकता था सरकंडे बिलकुल सूखे हुए थे मगर वो कुछ इस तरह जमीन में गड़े हुए थे कि एक मोटा परदा बन गए थे मालूम नहीं वो सरकंडे उस औरत ने खुद वहां पैवस्त किये थे या पहले ही से वहां मौजूद थे बारहाल कहना यह है कि वो आनी किसम के परदा पोश थे मकान के लीजिए या मिट्टी का जूपड़ा छोटी छोटी तीन कोठड़ियां थी मगर साफ सुतरी सामान मुखतसर था मगर अच्छा पिछली कोठड़ी में एक बहुत बड़ा निवारी पलंग था पलंग के करीब ही कच्ची दिवार में एक ताक्चा था जिसमें सरसों के तेल का दिया राद भर जलता रहता था वो ताक्चा भी साफ सुतरा रहता था और वो दिया भी जिसमें हर रोज नया तेल नई बत्ती डाली जाती थी अब मैं आपको सुरत का नाम बताता हूँ जो उस मुखतसर से मकान में जो सरकंडों के पीछे चुपा रहता था अपनी जवान बेटी के साथ रहती थी मुक्तलिफ रिवायते हैं बाज लोग कहते हैं कि वो उसकी बेटी नहीं थी एक यतीम लड़की थी जिसको उसने बच्पन ही से गोद लेकर और पाल पोस्कर बढ़ा किया था बाज कहते हैं वो उसकी सौतेली बेटी थी कुछ ऐसे भी हैं जिनका ख्याल है कि वो उसकी सगी बेटी थी हकीकत जो कुछ भी है उसके बारे में यकीन से कुछ कहा नहीं जा सकता हाँ ये कहानी पढ़ने के बाद आप खुद कोई राय कायम खर लीजेगा देखिए मैं आपको उस औरत का नाम बताना भूल गया बात असल में ये है कि उस औरत का नाम कोई एहमियत नहीं रखता उसका नाम आप कुछ भी समझ लीजे सकीना महताब गुलशन या कोई और आखिर नाम में रखा क्या है लेकिन आपकी सहूलियत के खातर मैं उस औरत को सरदार कहूंगा सरदार अधेर उम्र की औरत थी वो किसी जमाने में यकीन खुबसूरत रही होगी अब उसके सुर्खो सफेद गालों पर किसे قदर जुरियां पड़ गई थी फिर भी वो अपनी उम्रे से कई बरस छोटी दिखाई देती थी मगर हमें उसके गालों से क्या लेना देना उसकी बेटी मालूम नहीं वो उसकी बेटी भी थी या नहीं शबाब का वड़ा दिलकश नमूना थी उसके खदोखाल में ऐसी कोई चीज नहीं थी जिससे ये नतीजा निकाला जा सके कि वो फाहिशा है चरित्रहीन है लेकिन ये हकीकत है कि उसकी माँस से पेशा कराती थी और खूब दौलत कमा रही थी ये भी हकीकत है कि उस लड़की को जिसका नाम फिर आपकी सहुलियत के खाते मैं नवाब रखे देता हूँ इस पेशे से नफरत नहीं थी असल में उसने आबादी से दूर एक ऐसे मकाम पर परवरिश पाई थी कि उसको सही इज़त वाली जिन्दगी का कुछ पता ही नहीं था जब सरदार ने बिस्तर पर उस निवाडी पलंग पर पहला मर्द नवाब से मतारिफ कराया होगा तो नवाब ने यही समझा होगा कि तमाम लड़कियों की जवानी का आगाज कुछ इसी तरह होता है अब वो अपनी इस कजबियाना जिन्दगी से मानूस हो गई थी उसके नजदीक उसकी जिन्दगी का मतलब मगर सच पूछिये तो उसको इस हकीकत का गतनम एहसास नथा कि वो गुना की जिन्दगी बसर कर रही है वो गुना के बारे में गोर भी कैसे कर सकती थी वो गुना के बारे में कुछ जानती ही नहीं थी उसके जिसम में खुलूस था वो हर मर्द को जो हफ़ते डेड़ हफ़ते के बाद एक तवील दूरी तैकर के आता था अपने आप से पुर्द कर देती थी वो समझती थी के हर औरत का यही काम है वो हर मर्द की हर आसाइश हर आराम का खयाल रखती थी वो किसी मर्द की कोई नन्धी सी तकलीफ भी बरदाश्ट नहीं करती थी नवाब को शहर के लोगों के तकलुफात का इर्म नहीं था वो ये कतहन नहीं जानती थी कि जो मर्द उसके पास मोटरों में बैट कर आते हैं वो सुबह सवेरे अपने दांद ब्रुश के साथ साफ करने के आदी होते हैं वो आखे खुलते ही सबसे पहले बिस्तर में चाय की एक प्याली पीते हैं और फिर बात्रूम के ले जाते हैं उसने आहिस्ता आहिस्ता बड़े अलहर तरीके पर उन मर्दों की आदत से कुछ वक्फियत हासल कर ली थी फिर उसे बड़ी उलजन होती थी कि सब मर्द एक तरह के नहीं होते थे कोई सुबा सवेरे उटते ही सिगरट मांगता था तो कोई चाये और बाज ऐसे भी होते थे जो उटने का नाम ही नहीं लेते थे कुछ साथी सारी रात जाकते रहते थे और सुबा मोटर में सवार होकर भाग जाते थे सरदार बेफिक्र थी उसको अपनी बेटी पर या जो कुछ भी वोसकी थी पूरा यकीन था कि वो अपने गाहकों को संभाल सकती है वो हर वक्त अफीम की गोली खाकर खाट पर सोई रहती थी जब कभी ज्यादा शराब पी लेने की वज़ा से किसी गाहक की तबियत ज्यादा खराब हो जाती थी तो वो उठाए जाने पर घुनूदकी के आलम में उठा करती थी और नवाप को हिदायत दिया करती थी कि वो गाहक को अचार खिला दे या नमक मिला गरम पानी पिला कर उल्टी करा दे या फिर थपकियां दे दे कर सुला दे सरदार एक मामले में बड़ी सतर्क थी जू ही कोई गाहक आता था वो उससे नवाप की फीस पहले ही वसूल करके अपने नेफे में महफूज कर लेती थी और अपने मकसूस अंदास में दुआएं देने के बाद कि वो आराम से जूले जूले दिबिया में से अफीम की गोली निकाल कर और मुँ में डाल कर सो जाती थी यू जो रुपया आता था उसकी मालिक सरदार थी जो तोफे वसूल होते थे ये नवाब ही के पास रहते थे उसके पास आने वाले लोग दौलत मंद होते थे इसलिए वो बढ़िया से बढ़िया कपड़े पहना करती थी और किस्म किस्म के फल और मिठाईयां खाती थी नवाब खुश थी मिठ्टी से लिपे पुते उस मकान में जो सिर्फ तीन चोटी चोटी कोठड़ियों पर खड़ी थी वो अपनी दानिस्त के मताबक बड़ी दिल्चस्प और खुशगवार जिन्दगी बसर कर रही थी एक फौजी अफसर ने उसे ग्रैमो फोन और बहुत से रिकॉर्ड ला दिये थे फुरसत के आउकात में वो उनको बजा बजा कर फिल्मी गाने सुनती रहती थी और उनके नकल उतारने की कोशिश किया करती थी उसकी गले में कोई रस नहीं था मगर वो उससे बेखबर थी सच पूछिये तो उसको किसी भी बात के खबर नहीं थी औरना उसको इस बात के ख्वाहिश थी कि वो किसी चीज से बाखबर हो जिस रास्ते पर वो डाल दी गई थी वो रास्ता उसने कुबूल कर लिया था बड़ी बेखबरी के आलम में सरकंडों के उस पार की दुनिया कैसी है उसके बारे में वो कुछ नहीं जानती थी सिवाए इसके के एक कच्छी सडक है जिस पर हर तीसरे चौथे दिन धूल उडाती हुई एक मोटर आती है और रुख जाती है फिर हॉन बज़ता है और उसकी मा या जो कोई भी वो उसकी थी खाट पर से उखती है सरकंडों के पास जाकर मोटर वाले से कहती है कि वो मोटर जरा दूर खड़ी करके अंदर आ जाए फिर वो अंदर आ जाता है और थोड़ी देर के बाद निवाडी पलंग पर बैटकर वो उसके साथ मीथी मीथी बातों में मश्गूल हो जाता है उसके यहाँ आने जाने वालों की तादाद ज्यादा नहीं थी यही कोई पाँच्छे लोग होंगे मगर यह पाँच्छे लोग मुस्तकिल गाहक थे और सरदार ने कुछ ऐसा इंतजाम कर रखा था कि उनका मिलना जुलना ना होता था सरदार बड़ी होशे हर औरत थी वो हर गाहक के लिए कुछ इस तरह दिन मुकरर करती थी कि किसी को भी शिकायत का मौका ना मिलता था वो खास तोर से इस बात का ध्यान भी रखती थी कि कहीं नवाब मा ना बन जाए जिन हालात में नवाब अपने जिन्दगी गुजार रही थी उन हालात में उसका मा बन जाना यकीनी था मगर सरदार दो ड़ाई बरस से बड़ी काम्याबी के साथ इस कुद्रती खत्रे से निपट रही थी सरकंडों के पीछे ये सिलसला दो ड़ाई बरस से हमवार तरीके पर चल रहा था पुलिस वालों को बिलकुल इल्म नहीं था बस सिर्फ वही लोग जानते थे चो वहां आते थे या फिर सरदार जानती थी और उसकी बेटी नवाब या जो कोई भी वोसकी थी एक दिन सरकंडों के पीछे उस मकान में एक इनकलाब आ गया एक बहुत बड़ी मोटर गालिबन डॉज कच्ची सड़क पर रुकी हॉर्ण बजा तो सरदार कोठडी से बाहर निकली बाड के पास आकर उसने देखा कि कोई अजनबी है उसने कोई बात न की अजनबी ने सरदार को देखा मगर कुछ न कहा फिर उसने जरा दूर ले जाकर मोटर खड़ी की मोटर से उतरने के बाद वो घनी बाड में तकरीबन छुपेवे रास्ते से सरदार की तरफ देखे बगैर यकीनी अंदाज में बढ़ा जैसे बरसों का आने जाने वाला हो सरदार सपटा कर बाड के पास खड़ी की खड़ी रह गई दरवाजे की देहलीज पर नवाब ने अजनबी का बड़ी प्यारी मुस्कुराहट से स्वागत किया और फिर उसे उस कोठडी में ले गई जिसमें निवाडी पलंग बिचा हुआ था अभी वो दोनों साथ साथ पलंग पर बैठे ही थे कि सरदार आ गई वो ओशियार औरत तो थी ही उसने महसूस किया कि अजनबी किसी दौलत मन घराने से है, खुश शकल भी है और सेहत मन भी उसने अंदर कोठडी में दाखिल होकर अजनबी को सलाम किया और पूछा अजनबी मुस्कुराया फिर बड़े प्यार से उसने नवाब की गोश्ट भरे गालों में अपनी उंगली चुबो कर कहा इसने नवाब तड़प कर एक तरफ से मचसी गई और उसने एक अदा के साथ कहा हाई मैं तो कवी तुमसे मिली ही नहीं अजनबी की मुस्कुराहाट उसके होटों पर और ज्यादा फैल गई लेकिन हम तो कई बार तुमसे मिल चुके हैं नवाब ने पूछा कहां? कप? हैरत के आलम में उसका छोटा समू कुछ इस तौर पर वा हुआ कि उसके चेहरे की दिलकशी में इजाफे की वज़ा हो गया अजनबी ने उसका गुदगुदा हाथ पकड़ लिया और सरदार की तरफ देखते वे कहा अपनी माँ से पूछ लो नवाब ने बड़े भोलेपन के साथ अपनी मा से या जो कोई भी वोसकी थी पूछा कि वो शक्स उससे कब और कहां मिला था सरदार सारा मामला समझ गए थी और वो पांच्छे लोग जो उसके यहां आते हैं उनमें से किसी एक ने नवाब का जिक्र किया होगा और सारा अतापता बता दिया होगा उसने नवाब से कहा मैं बता दूंगी तुझे और ये कहकर वो बाहर चली गई खाट पर बैटकर उसने डिबिया में से अफीम की गोली निकाली मुँ में रखी और लेट गई वो मुतमईन हो गए थी कि आदमी अच्छा है और कोई गडबर नहीं करेगा यकीन से तो इस बारे में कुछ नहीं का जा सकता लेकिन लगता यही है कि अजनबी जिसका नाम हैबत खान था और जो जिला हजारा का बहुत बड़ा रईस था नवाब के अलड़पन से इस गदर मतास्सिर हुआ कि उसने रुकसत होते वक्त सरदार से कहा अब नवाब के पास और कोई नाया करे सरदार होशयार ओर थी उसने हैबत खान से कहा खान साहब, ये कैसे हो सकता है? क्या आप इतना रुपए दे सकेंगे कि… हैबत खान ने सक्त नजरों से सरदार की बात काड़ दी फिर उसने अपनी जेब में हाट डाला, सौसा के नोटों की एक गड़ी से निकाली और नवाब के कदमों में फिक दी इसके बाद उसने अपनी एक उंगली से हीरे की अंगूठी उता रही नवाब की उंगली में पहनाई और तेजी से सरकंडों के उस पार चला गया नवाब ने नोटों की तरफ आँख उठा कर भी न देखा था पस वो थो अपनी सजी भी उंगली देख रही थी काफी बड़े हीरे से रंग रंग की शुआएं फूट रही थी बार कच्ची सड़क से मोटर स्टार्ट होने की आवाज उसके कानों में पहुची तो वो चौकी और सरकंडों की बाड़ की तरफ लपकी गर्दो गुबार के सिवा सड़क पर कुछ भी नहीं था सरदार नोटों की गड़ी उठा कर नोट गिन चुकी थी एक नोट और होता तो पूरे दो हजार होते इस कमी का उसे अफसोस ना हुआ सारे नोट उसने अपनी गेरदार शलवार के नेफे में बड़ी सफाई से उड़सने के बार डिबिया खोली अफीम की एक बड़ी गोली निकाली और बड़ी इतमिरान से मूँ में डाल कर खाट पर लेट गई और देर तक सुती रही नवाब बहुत खुश थी वो बार बार अपनी उस उंगली को देखती थी जिसमें हीरे की अंगूठी पड़ी थी तीन चार रोज गुजर गए इस दोरान में पांच छे पुराने गाहकों में से एक गाहक आया तो सरदार ने कहा कि पुलिस का खत्रा है इसलिए उसने धंदा बंद कर दिया है ये गाहक जो खासा दौलत मन था बिना कुछ हासल किये वापस चला गया सरदार को हैबत खान ने बहुत मतास्र किया था उसने अफीम खाकर पींग के आलम में सोचा था कि अगर आमदनी उतनी ही रहे जतनी की है और गाहक से फेक हो तो बहुत अच्छा है उसने फैसला कर लिया था कि वो सब गाहकों को आहस्ता आहस्ता ये कहकर तरखा देगी कि पुलिस वाले उसके पीछे पड़ गए है और वो ये बरदाश्ट नहीं कर सकती कि गाहकों की इज़त खत्रे में पड़ जाए हैबत खान एक हफ़ते के बाद नमुदार हुआ इस दौरान में सरदार दो और गाहकों को मना कर चुकी थी कि वो इधर का रुख ना किया करें हैबत खान उसी शान से आया जिस शान से वो पहले रोज आया था आते ही उसने नवाब को अपनी चाते के साथ भीच लिया सरदार से उसने कोई बात न की नवाब उसे बलकियों कहिए वो नवाब को सकोठडी में ले गया जहां निवाडी पलंग बिचा हुआ था इस बार सरदार अंदर ना आई वो अपनी खाट पर अफीम की गोली खाकर उंगती रही इस बार हैबत खान बहुत खुश हुआ उसको नवाब का अलहर पन और भी जादा पसंदाया नवाब पेशेवर रंडियों के चलिकतरों से कतन नावाकिफ थी उसमें वो घरेलू पन भी नहीं था जो आम घरेलू औरतों में होता है उसमें कोई ऐसी बात थी जो खुद उसकी अपनी थी दूसरों से बिलकुल मुक्तलिफ वो बिस्तर में हैबत खान के साथ इस तरह लेटती थी जिस तरह कोई बच्चे अपनी मा के साथ लेटता है मा की चातियों पर हाथ फेड़ता है मा की नाग के नतनों में अपनी उंगलियां डालता है मा के बाल नोचता है और फिर आहस्ता आहस्ता सो जाता है हैवत खान के लिए एक नया तजर्बा था उसके लिए औरत की ये खिस्म बिलकुल निराली, दिर्चस्प और खुशी देने वाली थी वो अब हफते में दो बार आने लगा था कि नवाब उसके लिए एक बेपना कशिश बन गई थी सरदार खुश थी कि उसे अपने नेफे में उड़सने के लिए काफी नोट मिल जाते थे लेकिन अब नवाब अपने अलड़पन के बावजूद सोचने लगी थी कि हैवत खान डरा डरा सा क्यों रहता है जब कभी सरकंडों के उस बार कच्ची सड़क पर से कोई लौरी या मोटर गुजरती है तो वो क्यों सहम जाता है क्यों उससे अलग होकर बाहर जाता है और क्यों छुप छुप कर देखता है कि कौन है कौन नहीं है एक रात बारा बजे के करीब सड़क पर से कोई लौरी गुजरी हैवत खान और नवाब दोनों एक दूसरे से गुथे हुए सो रहे थे कि एकदम हैवत खान बड़ी जोर से कापा और उठकर बैठ गया नवाब की नीन बड़ी हलकी थी हैबत खान कापा तो वो सिर से पाउं तक यू लरस गई जैसे उसके अंदर जलजला आ गया है चीख कर उसने कहा क्या हुआ हैबत खान अब किसी कदर संभल चुका था उसने खुद को और ज्यादा संभाल कर कहा कोई बात नहीं मैं शायद खौब में डगया था रात के खामोशी में लौरी की आवाज दूर से अभी तक आ रही थी नवाब ने कहा नई खान कोई बात है जब भी कोई मोटर या लौरी सड़क पर से गुजरती है तुम्हारी यही हालत हो जाती है हैबद खान की शायद यह दुखती रख थी जिस पर नवाब ने हाथ रख दिया था उसने अपना मरदाना वकार कायम रखने के लिए बड़े तेज लहजे में कहा मोटरों और लारियों से डरने की क्या वज़ा हो सकती है नवाब का दिल बड़ा नाजुक था हैबद खान के तेज लहजे से उसे ठेस लगी और उसने बिलक बिलक करोना शुरू कर दिया जब हैबद खान नवाब को चुप कर आया तो वो अपने जिन्दगी के एक लतीफ तरीन हस से आशना हुआ और उसका जिस्म नवाब के जिस्म से और ज्यादा करीब हो गया हैबद खान अच्छे कपकार्ट का आदमी था उसका जिस्म गठा हुआ था वो खुबसूरत था उसकी बाहों में नवाब ने जिन्दगी में पहली बार बड़ी प्यारी हरारत महसूस की थी उसको जिस्मानी लजज़त की अलिफ बे हैबद खान ही ने सिखाई थी वो अब उससे महबबत करने लगी थी यूं कहली जे कि वो शेय जो महबबत होती है उसके भेद अब नवाब पर खुल रहे थे हैबद खान अगर एक हफ़ते गायब रहता तो नवाब ग्रैमो फोन पर दरदीले गीतों के रिकॉर्ड बजाती और खुद उनके साथ गाती और आहें भरती वो अब तक बस एक उलज़न में गिरफ़तार थी कि हैबद खान मोट्रों और लौरियों की आमदोर उफ़त से क्यों खबराता है महीनों गुजर गए नवाब किसी पुर्दगी और उसकी तेजी में इजाफा होता गया मगर उसकी उलज़न भी बढ़ती गई कि अब हैबद खान चंद गंटों के लिए आता था और अफरा तफरी के आलम में वापस चला जाता था वो महसूस करने लगी थी कि ये सब किसी मजबूरी की वज़ा से है वो ये जान गई थी कि हैबद खान का जी ज़्यादा से ज़्यादा देर उसके साथ रहने को चाहता है उसने कई मरतबा हैबद खान से इस बारे में पूछा मगर वो बात गोल कर गया एक दिन सुबा सवेरे हैबद खान की डौज सरकंडों के पार रुकी नवाब सो रही थी हॉर्ण बजा तो वो चौक कर उठ बैठी फिर वो आँखे मलती मलती बाहर निकल आई हैबद खान जरा फासले पर मोटर खड़ी करने के बाद मकान के पास पहुच चुका था नवाब दौड़ती भी उससे लिपड गई उसे गोड में उठा कर अंदर उस कोठडी में ले गया जहां निवाड का पलंग बिचा हुआ था देर तक दोनों बाते करते रहे प्यार महबत की बाते जाने नवाब की दिल में क्या आई कि उस रोज उसने अपने जिन्दगी की पहली फरमाईश की खान मुझे सोने के कड़े ला दो हैबत खान ने उसकी मोटी मोटी गोश्ट भरी सुर्खो सफेद कलाईयों को कई मरतबा चुमा और कहा हम कली आ जाएंगे तुम्हारे लिए तो मेरी जान आजिर है नवाब ने एक अदा के साथ मगर अपने मखसूस अल्हड अंदास से का खान जाने तो जान तो मुझे ही देने पड़ेगी हैबत खान ये सुनकर कई बार उसकी सदके हुआ और बड़ा पुलुत्फ वक्त गुजारने के बाद चला गया चलते चलते वो वादा कर गया कि वो अगले दिन आएगा और सोने के कड़े उसके नर्म नर्म हातों में खुद पहनाएगा नवाब खुश थी उस रात वो देर तक खुशी भरे रिकॉर्ड बजा बजा कर उस चोटी सी कोठडी में नाचती रही जिसमें निवाडी पलंग बिचा हुआ था सरदार भी खुश थी उसने फिर अपनी डिबिया में से अफीम की एक बड़ी गोली निकाली और निगल कर सो गई दूसरे दिन नवाब और ज्यादा खुश थी कि सोने के कड़े आने वाले है और हैबत खान खुद उसको कड़े पहनाने वाला है वो सारा दिन इंतजार करती रही पर वो ना आया उसने सोचा शायद मोटा खराब हो गई हो शायद वो रात को आ जाए वो सारी रात जाकती रही मगर हैबत खान ना आया उसके दिल को जो बहुत नाज़क था बड़ी ठेस पहुँची उसने अपनी माँ को या जो कोई भी थी वो उसकी बार बार कहा तेखो खान नहीं आया है वादा करके फिर गया है फिर वो सोचती और कहती ऐसा नहो कुछ हो गया हो और वो सेहम सी जाती कई बातें उसके दिमाग में आ रही थी मोटर का हाथसा अचानक बिमारी किसी डाकू का हमला फिर बार बार उसको लौरियों और मोटरों के आवाजों का खयाल आ जाता जिनको सुनकर हैबत खान हमेशा बौकला जाता था वो सोचती रही मगर उसकी समझ में कुछ ना आया एक हफ़ता गुजर गया मगर हैबत खान ना आया इसी दोरान में तीन चार लौरियां और दो मोटरें उस कच्छी सड़क पर से धूल उडाती गुजर गई नवाब का हर बार यही जी चाहा कि दोड़ती भी उनके पीछे जाए और उन सब को आग लगा दे वो महसूस कर रही थी कि यही वो चीज़े हैं जो हैबत खान के आने में रुकावट की वज़ा है फिर वो सोचती कि मोटरें और लौरियां रुकावट की क्या वज़ा हो सकती है फिर वो अपनी कमकली पर हसने लगती यह बात उसकी समझ से बलातार थी कि हैबत खान जैसा लहीम, शहीम, मर्द, मोटरों और लौरियों की आवाज सुनकर सहम क्यों जाता है और इस हकीकत को उसके दिमाग की पैदा की हुई कोई दलील जुटला न पाती और जब ऐसा होता तो वो बेहद रंजीदा और दुखी हो जाती और वो ग्रैमो फोन पर दरदीले रिकॉर्ड सुनना शुरू कर देती और उसकी आखें नमनाक हो जाती एक हफ़ता और गुजर गया एक रूस दो पहर को जब नवाब और सरदार खाना खाकर वारे खोच चुकी थी और कुछ दिर आराम करने के बारे में सोच रही थी कि अचानक उन्हें बाहर कच्ची सड़क पर से मोटर के हॉर्ण की आवाज सुनाई दे दोनों आवाज सुनकर चौकी कि ये आवाज हैबत खान के डौज के हॉर्ण की आवाज नहीं थी सरदार बाहर बाढ़ की तरफ लपकी की देखी कौन है पुराना गाहक है तो उसे तरखा दे जब वो सरकंडों के पास पहुची तो उसने देखा कि एक नई मोटर में हैबत खान बैठा हुआ है और पिछली निशस्त पर एक खुश पोश और खुबसूरत औरत मौजूद है हैबत खान ने मोटर कुछ दूर खड़ी की और बाहर निकला उसके साथ ही पिछली निशस्त से वो औरत भी बाहर निकली दोनों उनके मकान की तरफ बढ़ने लगे सर्दार ने सोचा ये क्या सिलसला है औरत के लिए तो हैबत खान इतनी दूरी से चल कर यहां आता है ये औरत जितनी खुबसूरत है जवान है पीमती कपड़ों में मलबूस है हैबत खान के साथ यहां क्या करने आई है वो अब ये सोच ही रही थी कि हैबत खान उस खुबसूरत औरत के साथ मकान में दाखिल हो गया वो उनके पीछे पीछे चली उसकी तरफ दोनों में से किसी ने ध्यान ही नहीं दिया था जब वो अंदर पहुँची तो उसने देखा कि नवाब हैबत खान और वो औरत तीनों निवाडी पलंग पर बैटे हुए है और एक खामोशी तारी है अजीब किसम के खामोशी जेवरों से लदी फंदी औरत किसी गदर हैरान परेशान नजर आ रही थी उसकी एक तांग बड़े जोर से हिल रही थी सरदार देहलीज के पास ही खड़ी हो गई उसके कदमों की आहट सुनकर जब हैबत खान ने उसकी तरफ देखा तो उसने सलाम किया हैबत खान ने कोई जवाब न दिया वो सखत बुखलाया हुआ था जेवरों से लदी फंदी औरत की टांग हिलना बंद हुई और वो सरदार से मुखातिब हुई हम आए हैं खाने पीने का तो कुछ पंदोबस्त करो सरदार ने सरतापा मेहमान नवाज बंकर कहा जो कहिए अभी तयार हो जाता है उस औरत ने जिसके खदोखाल से साफ दिख रहा था कि बड़े धडले की औरत है सरदार से कहा तुम चलो बावर्ची खाने में चूला सुलगाओ बड़ी देख्ची है घर में है सरदार ने अपना वजनी सरहलाया तो जाओ उसको धोकर साफ करो मैं अभी आती हूँ वो औरत पलंग पर से उठी और ग्रैमो फोन देखने लगी सरदार ने माज़रत बरे लहजे में कहा गोश तो यहां नहीं मिलेगा उस औरत ने एक रिकॉर्ड पर सुई रखी मिल जाएगा तुम से जो कहा है वो करो और देखो आग काफी हो सरदार यह हुकम लेकर चली गई अब वो खुश पोश औरत मुस्कुरा कर नवाब से मुखातिब हुई नवाब हम तुम्हारे लिए सोने के कड़े लाएं है यह कहकर उसने अपना वैनिटी बैक खोला और उसमें से बारीक सुर्ख कागज में लिप्टे हुए कड़े निकाले जो काफी वजनी और खुबसूरत थे नवाब करीब बैटे हुए खामोश हैबत खान को देख रही थी उसने कड़ों को एक नजर देखा और हैबत खान से बड़ी नर्मो नाज़ुक मगर सहमी वी आवाज में पूछा खान यह कौन है उसका इशारह उस औरत की तरफ था वो औरत कड़ों से खेलती वी बोली मैं कौन हूँ मैं हैबत खान की बहन हूँ यह कहकर उसने हैबत खान की तरफ देखा जो उसके जवाब पर सिकुर सा गया था फिर वो नवाब से मुखातिब हुई मेरा नाम हलाकत है नवाब कुछ न समझ सकी वो उस औरत की आँखों से खौफ खा रही थी जो यकीनन खुबसूरत थी मगर बड़े खौफनाक तौद पर खुली हुई थी उनमें जैसे आग बरस रही थी फिर वो ज़र आगे बढ़ी उसने सिम्टी वी सहमी वी नवाब की कलाईया पकड़ी और उनमें कड़े डालने लगी यकायक उसने नवाब की कलाईया छोड़ दी और हैबत खान से मुखातिब हुई तुम जाओ हैबत खान मैं नवाब को अच्छी तरह सजा बनाकर तुम्हारे खिद्मत में पेश करना चाहती हूँ हैबत खान हैरान था जब वो न उठा तो वो औरत जिसने अपना नाम हलाकत बताय था जरा तेजी से बोली जाओ सुनानी तुमने हैबत खान कापा और नवाब के तरफ देखता हुआ बाहर निकल गया वो बहुत मुस्तरिब था उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कहां जाये और क्या करे कोठनियों के बाहर एक बरामदा सा था जिसके कोने में टाट लगी बावर्ची खाना था हैबत खान ने देखा कि सरदार आग सुलगा चुकी थी उसने कोई बात न की और सरकंडों के उस पार कच्ची सड़क पर चला गया उसकी हालत नीम दीवानों किसी थी जरा सी आहट पर वो चौक उटता था थोड़ी देर के बाद उसको दूर से एक लौरी आती दिखाई दी उसने सोचा कि वो लौरी रुखवा ले और फिर उसमें बैटकर वहां से गायब हो जाए जब लौरी उसके करीब पहुची तो ऐसी धूल उड़ी कि वो धूल में गुम हो गया उसने आवाजे दी मगर धूल की वज़ा से उसका हलक इस काबल ही न रहा कि वो बुलंद आवाज निकाल सकता गर्दो गुबार कम हुआ तो हैबत खान तकरीबन नीम मुरता था उसने चाहा कि सरकंडों के पीछे उस मकान में जाए जहां उसने कई दिन और कई राते नवाब के अलहड पहलों में गुजारी थी मगर वो जाना सका उसके कदम ही नहीं उटते थे वो बहुत देर तक कच्ची सड़क पर धूल में लटपत खड़ा सोचता रहा वो औरत जो उस वक्त नवाब के पास थी उसके साथ उसके तालुकात काफी पुराने थे बहुत पुरानी बात है कि वो उस औरत के पती की मौत पर अफसोस करने गया था जो उसका लंगोटिया था वो मातम पुर्सी दोनों के बाहमी तालुकात में तब्दील हो गई दूसरे दिन वो फिर उस ओरत के घर में था उस ओरत ने उसे ऐसे हुक्म जटाते जोर दिखाते अंदर बुलाय था और फिर ऐसे तहक्कम से अपने आप उसके से पुर्द किया था जैसे वो उसका घुलाम हो तब हैववट खान औरत के मामले में बिलकुल कोरा था शाहिणा के पास बे अंदाजा दौलत थी कुछ उसकी अपनी और कुछ उसके मरहूम पती की हैवववट खान को इस दौलत से कोई सरुकार नहीं था शायना उसकी जिन्दगी में सबसे पहली और थी और वो उसके तहक्कम के नीचे दबकर रह गया था बहुत देर तक वो कच्छी सड़क पर खड़ा सोचता रहा और कापता रहा आखिर उससे न रहा गया वो सरकंडो की ओट में छुपे मकान के तरफ बढ़ा बरामदे में टाट लगे बावर्ची खाने में उसने सरदार को कुछ भूनते हुए देखा जब वो अंदर उस कोठडी के तरफ बढ़ा जहां निवार का पलंग बिचा हुआ था तो उसने दर्वाजा बंद पाया उसने हॉले से दस्तक दी चंद लमहात के बाद अंदर से दर्वाजा खुला उसने देखा कि कच्चे फर्श पर खून ही खून पहला हुआ था वो कांप उठा फिर उसने शाहिना की तरफ देखा जो दर्वाजे के पट के साथ लगी खड़ी थी शाहिना ने कहा मैंने तुम्हारी नवाब को सजा बना दिया है हैबत खान ने अपने खुश्क गले को लवाब से किसी कदर तर करते वे पूछा नवाब कहा है शाहिना ने जवाब दिया कुछ तो पलंग पर है और कुछ उसका बहतरीन हिस्सा बावर्ची खाने में है हैबत खान पर हैबत तारी हो गई वो कुछ न कह सका वहीं खड़ा रहा उसने आँखे भाड कर देखा कि फर्श पर खून के साथ साथ खून भरे गोश्ट के छोटे छोटे टुकड़े भी पड़े हुए और खून में लथपत एक तेज छुरी भी पड़ी है चादर उठा कर दिखाऊं तुम्हारी सजी बनी नवाब है मैंने अपने हाथों से उसका सिंगार किया है तुम पहले खाना खालो बहुत भूक लगी होगी तुम्हें सरकार बड़ा लजीज गोश्ट भून रही है बोटिया मेंने खुद अपने हाथों से काटी है हैबत खान के पाउन लड़ खड़ा गए वो बा मुश्किल चिलाया शाहिना ये तुमने क्या किया शाहिना मुस्कुराई जाने मन पहली मरतबा नहीं ये दूसरी मरतबा है मेरा पती अल्ला उसे जन्नत मसीब करे तुम्हारी तरह ही बेवफा था मैंने उसको खुद अपने इनी हाथों से मारा था और उसका गोश्ट पका कर चीलों और कवों को खिलाया था तुम से मुझे प्यार है इसलिए मैंने तुम्हारे बजाए उसने जम्ला मुकमल न किया तेजी से वो पीछे हटी और उसने हाथ बढ़ा कर खुण आलूदा चादर खीच लिए एबद खान की चीख उसके हलक के अंदर ही फसी रह गई और वो बेहोश होकर गिर बढ़ा जब उसे होश आया तो उसने देखा कि शाहिना कार चला रही है और वो गेर इलाके में है